चुन्नाई सुपर किंग्स ने शुक्रवार को फाइनल में कोलकतर आइट राइडर्स को 27 रन से हरा कर चौधी बार इंडियन प्रेमियर लीग का खिताब जीता। चुन्नाई ने फैले बल्लिबाजी के लिए आमंतृत किये जाने पर फौफ ड्यूफ प्लिक्स के 86 और शीर्श क्रम के अने बल्लिबाजों के उप्योग योगदान से 3 विकेट पर 92 रन बनाएं। इसके जबाब में केके आर को शुबगम गिल 51 और विकेटेश रियर 50 दे पहले विकेट के लिए क्यानमे रन चोड़ कर अच्छी शरवाद दिलाएं। लेकिन उसकी टीम आखरी में 9 विकेट पर 165 रन ही बना पाई थी। आपको बता दे जैसे ही CSK की टीम ने खिताब जीता तो उस समय धोनी की वाइब साक्षी दर्श्रक दिर्गा में जीत का जश्न मना रही थे। इसके थोड़ी देर बाद साक्षी मैदान पर आई और पती धोनी को गले लगा लिया। साक्षी के साथ जीवा भी अपने पापा धोनी को गले से लग कर जीत का जश्न मनाते नजर आई इसका एक वीडियो भी सामने आया जो अब सोशल मीडिया पर खूब वाइरल हो रहा है। फैंस जम कर इस वीडियो को देख भी रहे हैं और पसंद भी कर रहे हैं। आपको बताते जीत की बाट सभी कहलाडियों हैं अपने परिवार के साथ फोटो किछफवाएं। तो वही धोनी भी साथ ही कहलाडियों के परिवार के साथ फोटो किछफवाते हूए नसर आए। CSK ने चौधी बार खिता कर कमाल कर दिया। इसके पहले 2018 में CSK ने आई पिल का खिता था 2019 के सीजन में CSK फाइनल में पहुंच कर मुंबाइ इंडियन से हार गई थी तो वहीं दूसरी ओर 2020 में धोनी की टीम प्ले आफ में भी पहुंच नहीं पाई थी ऐसे में सीजन में टीम ने जबरदस्त बापसी की और एतिहासिक ज्रीथ हासल कर कमाल कर दिया फॉफ डूपलिक्स को मैन ओफ दर माच के खिताब से नवाजा गया डूपलिक्सी ने 86 रन की पारी खेली थी इसके लावा गाईकवाड औरेंच क्याप जीतने में सफ़र रहे रितराज इस सीजन में सबसे जादर रन बनाने वाले खिलाडी रहे इसके लावा केके आर की टीम तीसरी बार आईपल के फाइनल में पहुंची थी लेकिन टीम के बले बास कोई भी खास कमाल नहीं कर पाए सीजन के ने पहले खेलते हुए 192 रन बनाए थे जबकि जवाब में केके आर 165 रन भी बना नहीं पाई वेकटेश रहीर ने 500 और शिबम गिल ने 51 रन की पारी खेली इसके अलावा दूसरे बले बास कोई खास चल नहीं पाए